किसान भाइयों, सल्फर का ठंड में इस्तेमाल कितना करना चाहिए, इसकी क्वांटिटी कैसे तय करना चाहिए, ठंड के मुताबिक तय करना चाहिए या फिर पानी के पीएच के ऊपर हमें तय करना चाहिए, ये बातें बहुत ही कंफ्यूजन करने वाली है। तो यही कंफ्यूजन दूर करने के लिए आज का यह वीडियो बना है। तो आज के इस वीडियो के लिए एक लाइक भी बनता है और चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की, सल्फर का ठंड में इस्तेमाल कितना करें। तो सबसे पहली वाली बात आपको ध्यान में रखना है, अगर आपके खेत में पानी की कमी होने वाली है, आपके खेत में पानी की कमी होने वाली है या फिर पानी ज्यादा मतलब वाटर स्ट्रेस रहने वाला है, पानी का तनाव रहने वाला है, चाहे आप कितना भी पानी दो, खुला पानी दो, ये अगर ऐसी कंडीशन रहेगी, क्योंकि इस साल बहुत सारी जगहों पे सूखा पड़ सकता है, तो ऐसी सिचुएशन में वहां पे सल्फर का इस्तेमाल ना ही करे तो अच्छा है, क्योंकि सल्फर में क्या होता है, उष्णता होता है और वाटर स्ट्रेस के कारण क्या होता है, पहले से तनाव आ जाता है। तो ये उष्णता और वो उष्णता दोनों एक साथ मिलकर आपका फसल खराब भी कर सकता है। तो ये कंडीशन बन जाता है कि जहां पे पानी की कमी है वहां पे सल्फर का इस्तेमाल नहीं करना है। लेकिन इसके विपरीत जहां पे पानी पर्याप्त मात्रा में, जहां पे पानी पर्याप्त मात्रा में, ऐसे जगहों पे क्या होता है, उल्टा ठंड ज्यादा रहती है, बड़ा तालाब हो गया, बड़ी नदी हो गई, तो कैनल का एरिया हो गया, तो वहां पे क्या होता है, सब इरिगेशन अच्छे से करते, तो उसके कारण क्या होता है, टेम्परेचर डाउन बहुत जा, हो जाता है। तो जो बहुत ज्यादा डाउन टेम्परेचर होता है, उस टेम्परेचर में सर्वाइव करने के लिए आप अलग-अलग फंडे इस्तेमाल करते हैं, उसमें से एक फंडा होता है सल्फर का। तो ये सल्फर कितना देना चाहिए, पीएच के अनुसार देना चाहिए या फिर ठंड के अनुसार देना चाहिए, ये हमें तय करना है आज के इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो भाई पानी पर्याप्त मात्रा में हो तो ही आप सल्फर का हद से ज्यादा इस्तेमाल करना, वरना क्या होगा, पहले से पानी का तना, ऊपर से सल्फर दे दिया, फसल खींच के आ जाएगी, आपका नुकसान हो जाएगा। तो जो मिल रहा है वो तो पाने की कोशिश करें अच्छी तरीके से। और ठंड और पीएच, इन दोनों के हिसाब से कैसे करना है पहले बता, बात बता देता हूं। तो भाई पीएच के अनुसार चलते, अगर आपका पी-, पानी का पीएच और आपके जमीन का पीएच, दो कंसेप्ट अलग-अलग है। आपको चेकआउट पानी का पीएच नहीं करना है। यहाँ पे हमारा सल्फर किस में जाने वाला है, जमीन के अंदर जाने वाला है। तो जमीन का पीएच बोल रहे, बोल रहा हूं मैं, यहाँ पे लिख भी देता हूँ, आपका कंफ्यूजन ना हो इसलिए। जमीन का पीएच बहुत ही जरूरी है। जैसे आपके पानी का पीएच होता है ना बॉस, उसी तरीके से आपके जमीन का भी पीएच होता है। तो जमीन का पीएच अगर सात के नीचे हो, भाई जमीन का पीएच अगर यदि सात के नीचे हो, तो भाई हमारा वो कैल्शियम वाला चूना, चूने का सही इस्तेमाल कैसे करें, वो वाला वीडियो देख लेना, क्योंकि आपका जमीन है एसिडिक और एसिडिक वाली जमीनों को अल्कली पदार्थों की जरूरत रहती है। वहां पे उस चूने के अंदर हीट भी रहता है, मतलब जैसे हीट को आप देख रहे हो, उष्णता को आप सल्फर के अंदर देख रहे हो, वैसी उष्णता चूने के अंदर भी होती है। तो सात के नीचे छत्तीसगढ़ जैसे एरिया के अंदर क्या होता है, एसिडिक जमीनें होती है, वहां के जमीनों का पीएच पाँच छह सात तक भी होता है। तो ऐसी जमीनों के अंदर चूने का इस्तेमाल होना चाहिए।
लेकिन यहाँ पे सात से ऊपर वाली जो जमीन है वहां पे अगर कोई इस्तेमाल करना है, जमीन का पीएच बोल रहा हूँ, तो आप सल्फर का ही इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सात के ऊपर अगर सात से आठ के बीच में अगर आपका पीएच होगा जमीन का, सात से आठ के बीच में अगर आपका पीएच होगा जमीन का, तो भाई आप कुछ नहीं, आप यदि magnesium sulphate, ferrous sulphate, zinc sulphate, ammonium sulphate, ऐसे सल्फेट सल्फेट का इस्तेमाल करते रहेंगे तो आपको ज्यादा अलग से सल्फर देने की भी जरूरत नहीं है। ये उन लोगों के लिए भी हो सकता है कि भाई जो सल्फेट फॉर्मुलेशन का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं कर सकते या फिर करते नहीं है, सिर्फ चिलेटेड चिलेटेड जाता है, उनके लिए भी ये अच्छा एडवाइसेबल रहेगा। और भाई कुछ किसान ऐसे हैं ना जो सल्फेट फॉर्मुलेशन का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, उन्होंने नहीं भी दिया तो भाई आपने पहले से ही दे रखा है, आपको ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो फिर भी हम यहाँ पे देखेंगे कि भाई सात से आठ के बीच में पीएच रहेगा तो कितना हमें देना पड़ेगा, आठ से नौ के बीच में हमें कितना देना पड़ेगा और नौ के आगे हमें कितना सल्फर देना पड़ेगा, इसके बारे में हम विस्तार से जान लेते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया है लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दो। तो यहाँ पे आपको एक बात ध्यान में लेनी है, सल्फर के अलग अलग प्रकार है। आप जितने भी सल्फर के प्रकार देखोगे वहां पे तो 90 प्रतिशत या फिर 80 फीसदी तक ही आपको सल्फर दिखाई देता है। तो हम मान के चलते कि भाई 80 फीसदी वाला या फिर 90 फीसदी वाला 10 प्रतिशत का अंतर है, कुछ ज्यादा बड़ा अंतर नहीं है। बेंटोनाइट सल्फर के बारे में भी अगर हम बात करें तो भाई आठ से नौ के बीच में हम 10 किलो का इस्तेमाल कर सकते हैं, सात से आठ के बीच में हम पांच किलो का इस्तेमाल कर सकते हैं, और भाई नौ के ऊपर जितना ज्यादा हो ना भाई उतना ज्यादा आपको सल्फर का इस्तेमाल करना है। लेकिन कंडीशन बता दिया है मैंने, पानी पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए, बिना पानी के इतना सल्फर डालोगे नुकसान हो जाएगा। और बेंटोनाइट सल्फर, जो बेंटोनाइट सल्फर क्या होता है, बेंटोनाइट एक क्ले का नाम है, मिट्टी का नाम है चाइना के, बेंटोनाइट क्ले, बेंटोनाइट मिट्टी। तो उस मिट्टी के अंदर सल्फर को मिक्स करके उसकी गोलियां बनाई जाती है और वो गोलियां जल्दी घुलनशील नहीं होती है, वो स्लोली रिलीज होता रहता है, इसीलिए उसको बेंटोनाइट सल्फर कहा जाता है। तो ये आज की खास बात भी आप समझ सकते हो। तो इस तरीके से बेंटोनाइट सल्फर का इस्तेमाल आप कर सकते हो। अभी कुछ किसान कहेंगे सर जी हमें तो बेंटोनाइट सल्फर का इस्तेमाल नहीं करना है, हमें सिर्फ पर्टिकुलर हमारे एरिया के अंदर क्या होता है, पांच सात दिनों के लिए टेम्परेचर फुल डाउन हो जाता है, उस समय हमें जल्दी प्रक्रिया करने वाले सल्फर की जरूरत है जो तेजी से काम कर सके। तो यहाँ पे आप एक काम कर सकते हो, यहाँ पे आप तीन किलो फर्टिस का इस्तेमाल कर सकते हो, यहाँ पे आप डेढ़ किलो फर्टिस का इस्तेमाल कर सकते हो, और भाई यहाँ पे छह किलो भी कर दिया तो कोई बात नहीं है।
मतलब आठ से नौ के पीएच के दरमियान आप तीन किलो फर्टिस का इस्तेमाल कर सकते हो, आठ से नीचे डेढ़ किलो और नौ के ऊपर छह किलो फर्टिस का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। अभी कुछ किसान कहेंगे सर जी हमें ये पीएच कैसे पता चलेगा, तो भाई सॉइल पीएच मीटर भी आता है, आपने अलग अलग प्रकार के सॉइल सैंपल भी निकलवाए होंगे पुराने ज़माने में या फिर एक दो साल पहले, तो उसके ऊपर भी लिखा होता है कि आपके ज़मीन का पीएच कितना है। तो छत्तीसगढ़ वालों के लिए भी मैंने बता दिया कि भाई आपकी ज़मीनें अगर एसिडिक होंगी तो आपको क्या करना है, आपको सल्फर का इस्तेमाल ना करते हुए चूने का इस्तेमाल करना है। अगर आपकी ज़मीन एसिडिक है तो छत्तीसगढ़ में भी दो तीन प्रकार आते हैं ज़मीन के और बाकी के एरिया में भी आ सकते हैं। तो ओवरऑल सभी के ज़मीनें लगभग सात के ऊपर होती है, तो सभी के लिए एक अच्छा मैसेज आना चाहिए, वरना क्या होगा, <laughs> एसिडिक ज़मीन वाले ने और भी सल्फर डाल दिया और भी एसिडिक हो जाएगा, नुकसान हो जाएगा। असल में हमें करना क्या है, असल में हमें क्या करना है, ये जो पीएच होता है ना एक से लेकर चौदह तक होता है, ठीक है, और बीच में आपका सात रहता है। एक वालों को सात के पास जाना है और चौदह वालों को सात के पास जाना है। ये न्यूट्रल फेज है, ये आइडियल कंडीशन है, इसके पास हमें पहुंचना है। इस कंडीशन में अगर हम आ जाते हैं तो हमारा न्यूट्रिएंट का अपटेक, सॉइल का हेल्थ, सब कुछ अच्छी तरीके से मेंटेन रहता है। तो इस तरीके से आप सल्फर का ठंड में इस्तेमाल कर सकते हो। आपको आपका जवाब मिल गया होगा, तो ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।